मैं केवल इतना जानना चाहता हूं कि आज कल पुलिस के जिम में बहुत काम लग गया है घर गिराना, काउंटर करना तमाम काम है और उस काम के आगे विवेचना जितनी मुकदमे की सही डंग से होनी चाहिए वो नहीं कर पाते हैं कारण है यही कि कोड से न्याले से मुकदमे छूट जाते हैं तो क्या मानिये मुकवंद्रे जी इन मुकदमों का जो अपराधिक मुकदमा है उनकी विवेचना करने के लिए पुलिस बिंग में अलग से कोई बिंग बनाएंगे जो सुतंत रूप से केवल विवेचने का काम करें माता परशाद जी ने जितने भी पुलिस में सुधार हुए है मानिवर उसी का यह परवाम है कि हमारा क्राइम रेट डाउन हुआ है मानिवर और सुलने जवाद के सुलने हमने तो बेदान किया नहीं हमने तो बेविदान किया नहीं किसी के बोलने में मनवर्द जो उसी का ये परवाम है मनवर्द आपका जो प्रेश्ट है तो ओवराल कानून और विवस्था से सम्मंदित बात है बानवर्द विवेचना की तो कानून और विवस्था का overall जो impact है जनता के उपर उसमें विवेचना भी एक अंग है उसका अगर विवेचना प्रापर नहीं होती तो इतनी जल्दी सजा नहीं दिला पाते इतनी जल्दी सजा दिलाने का मतलब यह है कि विवेचना समय से perform की गई यह उसका प्रणा है और अगर पाट साल में आप देखना जाएं तहमाकरा बता दें कानून ज़्यवस्था का पाट बख़ेचना और बिवेचना का है यह सही है कि जल्दी होना चाहिए अलक से बिंग बने तो कोई हल नहीं है लेकिन यह भी सही है अपने आप में कि योगी सरकार में पिछली दस सालों की सरकार से साथ से लेकर सत्रा तक जो इस्थिती थी मानवर उससे जमीन आस्मान का फरक है और हम आपको बाकाईदा यह बता दे मानवर पुल मिलाकर जो हमारे सामने इस्थिती है बिवेचना के ही बजय से तो कोई बिवेचना के बजय से दगईती में 79.78% गिराबट लूट में 60.40% की गिराबट हत्या में 32.88% की गिराबट फिर हो तीम ने 40.64% की गिराबट बाकार में 22.64% की गिराबट और नंगर NCRB की काकवा हमशा कोट किया जाता थे यह उस NCRB में देनीनि इस भार है और योगी सेरोकार को इस बात में अप्रिश्यट किया है इस्तित उत्तर प्रदेश में जो एंसियार वी की सिध्य है हमसे हमसे 22 गारने जाबा है आर्ज और बिवेच्चरा बिवेच्चरा मालेबर उसका पाइढ और बिवेच्चरा जल्दी होने की बजय से कूई खोने की मिरे से चाहे में था भी फैस्ट हो 20 जिल्दी फई